और वेट दोस्तों आज हमें पास Moto G45 5G जिसका comparison हम लोग IQ Z9X 5G से करने जा रहे हैं दोस्तों IQ Z9X कीमत आप लोग को मिल जाएगी साड़े 14,000 रुपए बिना किसी offer वगेरा के और वहीं Moto G45 आप लोग को मिल जाएगा 13,000 रुपए का ये भी बिना किसी offer वगेरा के offer वगेरा एक बात हम लोग आगे करेगे चलिए इन दोनों फोन को side by side जल्दी से compare कर लेते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो वीडियो को like करके चैनल को आप लोग जल्दी subscribe कर लीजेगा और बेल आगन को दमाना बिल्कुल से भी मत भूलिएगा दोस्तों दोनों फोन के back designing में आप लोग थोड़ा सा अंतर देखने के मिलेगा Moto G45 आप लोग को पूरा vegan leather के साथ आता है और वही IQZ9X आप लोग का पूरा plastic designing में आता है और यहाँ पर weight में थोड़ा ज़़ा अंतर आप लोग को मिलेगा Moto G45 आप लोग मिल जाएगा 183 gram का और वही IQZ9X आप लोग मिलेगा 199 gram का तो यहाँ पर थोड़ा सा भारी मिलेगा IQZ9X बात करें दोनों फोन के user interface की तो यहाँ पर आप लोग को काफी ज़दा अच्छा user interface मिल जाएगा Moto G45 में इसमें आप लोग को पूरा stock android देखने के लिए मिलेगा बीना किसी bloat wear वगएर के और वही आप लोग को IQ में पूरा vivo का अपना funtouch OS मिल जाता है जिसमें आप लोग को काफी सारे bloat wear और print stored applications मिल जाते हैं पात कें दोनों फोन के display designing की तो यहाँ बात दोनों सामने punch hole वाले designing मिल जाएगी और चीन वागरा भी side by side अगर compare करेंगे तो आप लोग को IQZ9X चीन वागरा काफी कम देखने के लिए मिलेगी Moto G45 में दोस्तों आप लोग को सामने 6.5 इंच का HD PLUS LCD डिस्प्ले लगाववा मिल जाता है इसकी peak brightness आप लोग को 500 nits देखने के लिए मिलेगी जो की काफी जादा कम है outdoor के साब से और दोस्तों इसमें आप लोग 272 की PPI देखने के लिए मिल जाती है और इसमें आप लोग दोस्तों Full HD PLUS कंटेंट वगारे यूज नहीं कर पाएंगे अगर आप लोग मूवी वगारे ज्यादा देखते हैं तब आप लोग ये फोन बिलकुल मत लिए इसके डिस्प्ले बोग काफी तब बिकार मिलने वाला है और अप लोग फोन आप लोग जादा यूज करते हैं तब भी आप लोग फोन मत लिजेगा और दूसर तरफ आप लोग को IQZ9X में 6.72 इंच की Full HD PLUS IPS LCD वाले डिस्प्ले लगी हुई मिल जाती है दोस्तों इसकी Peak Badness आप लोग 1000 निट्स देखने के मिलेगी और इसकी PPI आप लोग को 393 देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों अगर आप लोग इसे उस Motor Loller से Compare करेंगे इसका display लोग जादा better feel होगा इसमें color वगार भी काफी अच्छे निकल के आते हैं और इसमें आप लोग को shadow वगार की problem भी outdoor में देखने के लिए नहीं मिलेगी मोटो में 15GB का सिस्टम यूज करता है और वहीं IQ में 21GB का सिस्टम यूज कर लेता है इससाथी आप लोग को इन दोनों ही phone में Android 14 out of the box देखने के लिए मिल जाएगा मोटो में आप लोग को 13,000 रुपए में 8GB RAM मिलती है और वहीं IQ में आप लोग को 6GB RAM मिल जाएगी साड़े 14,000 रुपए में तो यहाँ आप लोग को ज्यादा RAM मिल जाएगी Motorola वाले मुपाइल में इससाथी दोनों फोन में कंपनी में 1 plus 3 year का security update वगएरा भी सारे promise कर रखे हैं दोस्तों पात करें दोनों फोन के प्रोसेसर वगएर की तो यहाँ पे आप लोग को Moto G45 मिल जाएगा snapdragon 6S Gen3 का प्रोसेसर और वहीं आप लोग को IQZ9X में मिल जाएगा snapdragon 6 Gen1 प्रोसेसर आप लोग को दोनों प्रोसेसर में ऐसे कुछ खास बड़ा अंतर देखने लिए नहीं मिलेगा दोनों आप लोग बस 19-20 काई फर्क देखने मिल जाएगा यहाँ पे आप लोग को देखने लिए जाएगा देने के बाद भी ऐसे कुछ खास बड़ा मेजर डिफरेंस नहीं मिलेगा IQZ9X में और वहीं अगर आप 15-20 रुपय कम देते हैं तब भी आप लोग ऐसे कुछ खास बहुत बड़ा डिफरेंस दोनों फोन में देखने नहीं मिलेगा थोड़ा सब डिफरेंस देखने के मिलेगा मोटो में आप लोगो मिल जाएगी 5000 बैटरी इसके बॉक्स में आप लोग 20 वाट का चारजर मिलेगा और इसके भी आप लोगो OIS वगएरा देखने के लिए नहीं मिलेगा और इसके front में आप लोगो 8MP का सेलफी कैमरा भी लगा हुआ मिलेगा दोस्तों दोनों फोन के कैमरा अप्लिकेशन जब आप लोग कंपेर करें लेकिन जब आप इस photo compare करेंगे तो आप लोगो मोटो वाला फोन ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा देखा जैसमें शेडो वगरा जो ब्लैक कलर है आप लोगो मोटो में ज़्यादा अच्छी मिल जाती है देखने के लिए मिल जाता है अगर आप लोगो काफी अच्छा डिस्प्ले मिल जाएगा फूल एट्डी प्लस कॉलिटी के साथ इससाती आप लोगो इसकी बैटरी भी काफी जादा मिल जाएगी 6000 में इसकी और इसकी बॉक्स में आप लोगो जो बैक डिजाइनिंग वह भी काफी प्रीमियम देखने के लिए मिल जाती है और दोस्तों केमरा मामले में आप लोग दोनों फोन लग बग सेम मिल जाएंगे और आप लोग प्रस्टर बगर भी इन दोनों फोन ऐसे कुछ खास बड़ा अंतर नहीं मिलता है